Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, अगर आपका सपना भी सेना में doctor बनने का है तो वो दिन अभी दूर नहीं है, आप मंजिल के करीब हैं और Military में doctor बनकर अपना सपना पूरा कर सकते हैं। सेना में doctor बनने के बाद आप देश सेवा तो करते ही हैं, आपको मान सम्मान और इज्जत भी काफ़ी मिलती है। सरकारी गाड़ी, सरकारी बेंगलो, कैंटीन फैसिलिटी, ये सब इसके एग्जाम्पल हैं। इसके अलावा सर्विस के दौरान आपको देश के कोने-कोने में घूमने का मौका मिलता है, कभी-कभी तो विदेशों में भी जाने का मौका मिलता है। आप सेना में दो तरीके से doctor बन सकते हैं। पहला तरीका यह है कि आप किसी भी इंस्टीट्यूट से MBBS और इंटर्नशिप कंप्लीट करने के बाद Army द्वारा निकाली गई वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हैं। इसमें फिजिकल और रिटन टेस्ट लेकर मेरिट के अकॉर्डिंग Selection दिया जाता है। ये साल में एक बार होता है। सेलेक्ट होने के बाद आपको फिजिकल ट्रेनिंग करवा कर डायरेक्ट कैप्टन रैंक पर अपॉइंट किया जाता है। इसकी जो डिटेल है रिक्रूटमेंट की, ये आपको जो Army की वेबसाइट है, जॉइन इंडियन Army, उसकी वेबसाइट पर मिल जाएगी। दूसरा तरीका यह है कि NEET एग्जाम के थ्रू एडमिशन लेने के बाद Afmc द्वारा MBBS करवाया जाता है और कैप्टन रैंक पर अपॉइंट किया जाता है। इन दोनों तरीकों में अच्छी बात यह है कि आपको पीजी Army द्वारा ही करवाया जाता है। इस Video में यह जानेंगे कि Afmc में कितनी सीटें हैं, इसका Selection Procedure क्या है और doctor बनने के बाद में salary क्या होगी और Afmc के लिए NEET 2020 में इसकी Cutoff क्या रही थी और इसका Selection Procedure क्या है, किस प्रकार से हम Afmc में एडमिशन ले सकते हैं। तो दोस्तों, Afmc का मतलब Armed फोर्सेज Medical College है और ये महाराष्ट्र के पुणे में सिचुएटेड है। ये Maharashtra university of health sciences से एफिलिएटेड है। इसकी गिनती इंडिया के टॉप फाइव Medical College में होती है।
अभी हम देखें इसमें टोटल सीट्स कितनी हैं। तो दोस्तों इसमें टोटल 150 सीट्स हैं। इसमें पांच सीटें Ministry of External Affairs and Ministry of Defence द्वारा भरी जाती हैं, जो स्पॉन्सर कैंडिडेट के लिए होती हैं। इसमें कोलैबोरेशन प्रोग्राम के अंडर ये पोस्टें भरी जाती हैं। इसके बाद में जो 145 सीटें बचती हैं उनमें 115 बॉयज के लिए रिजर्व हैं और 30 सीटें गर्ल्स के लिए रिजर्व्ड हैं इसमें। इसके बाद में 10 सीट्स हैं एससी एसटी कैंडिडेट के लिए इसी 145 सीट में से रिजर्व्ड हैं।
हम इसमें एक बार इसकी एलिजिबिलिटी के बारे में जान लेते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं एज। तो एज इसमें थर्टी फर्स्ट दिसंबर ट्वेंटी वन को मिनिमम एज सेवनटीन ईयर्स होना चाहिए और मैक्सिमम एज ट्वेंटी फोर ईयर्स होना चाहिए। इसके बाद में एकेडमिक क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें फर्स्ट अटेम्प्ट में टेन प्लस टू पास होना चाहिए वो इंग्लिश, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के साथ में, और इसमें 60% मार्क्स एग्रीगेट होना चाहिए और हर सब्जेक्ट में 50% मार्क्स ईच सब्जेक्ट में होना चाहिए। तो ये है इसकी एकेडमिक क्वालिफिकेशन। इसके बाद में हम बात करें इसमें एडमिशन कैसे लें, तो इसमें एडमिशन लेने के लिए NEET का एग्ज़ाम 1 अगस्त 2021 को कंप्लीट हो जाने के बाद जब इसका रिजल्ट आ जाएगा, रिजल्ट आने के सात या दस दिन के बीच बीच में Mcc द्वारा Counselling के लिए रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होंगे। वहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन करना है और Afmc के लिए रजिस्ट्रेशन करना है। बाकी Afmc के साथ में आप ऑल इंडिया कोटा और बाकी इंस्टीट्यूट के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन वहाँ पर आपको Afmc के लिए अप्लाई करना है। इसमें Afmc के लिए कोई एक्स्ट्रा फीस नहीं लगती है, उसी फीस में ये आप अप्लाई कर सकते हैं। तो Afmc के लिए अप्लाई करने के बाद में Mcc एक लिस्ट जारी करती है Afmc को। जितने भी कैंडिडेट Mcc की वेबसाइट पर Afmc के लिए रजिस्टर्ड हुए हैं, इनकी लिस्ट Afmc को भेज दी जाती है। Mcc का काम बस इतना ही है। उसके बाद में आगे Mcc का काम शुरू होता है और Mcc इस लिस्ट में से 1150 बॉयज़ और 450 गर्ल्स की एक लिस्ट सॉर्ट आउट करता है स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए। ये सब कार्रवाई जो फर्स्ट राउंड की Counselling होती है Mcc की, उससे पहले पहले ही ये सब कुछ हो जाता है, ताकि स्टूडेंट का अगर Afmc में Selection नहीं हो सके तो वो बाकी जगह की Counselling देख सकता है। आ, तो इसके बाद में Afmc द्वारा स्क्रीनिंग टेस्ट लिया जाता है। अब ये स्क्रीनिंग टेस्ट क्या है और इसका Procedure क्या है, इसके बारे में हम इस Video में देखते हैं।
अभी हम यहाँ ये जाने कि ये स्क्रीनिंग टेस्ट क्या होता है। तो दोस्तों, यह एक सीबीटी एग्जाम होता है जो Afmc द्वारा लिया जाता है। इसमें English language, logic and reasoning का टेस्ट होता है, जिसमें टोटल 40 एमसीक्यूज होते हैं और ये एक क्वेश्चन दो मार्क्स का होता है। ये इसमें जो प्रक्रिया है वो 80 मार्क्स का एग्जाम होता है और इसमें 0.5 नेगेटिव मार्किंग होता है। इस स्क्रीनिंग टेस्ट का ड्यूरेशन टोटल 30 मिनट्स का होता है और ये स्क्रीनिंग टेस्ट का Score NEET Score में जोड़ दिया जाता है, यानी 720 का NEET का पेपर होता है और 80 मार्क्स का ये स्क्रीनिंग टेस्ट Afmc द्वारा लिया जाता है। तो ये टोटल बन के 800 मार्क्स का पेपर कर दिया जाता है। इस 800 मार्क्स में जितना Score कैंडिडेट ने आ, किया है, जो NEET में किया है और स्क्रीनिंग टेस्ट में किया है, इनको जोड़ के फोर से डिवाइड कर दिया जाता है। यानी कि ये टोटल पेपर 200 का बना जा, दिया जाता है NEET और स्क्रीनिंग टेस्ट को मिला के। इन 200 में से जितना स्टूडेंट Score गेन करता है उसमें इसको फाइनल Score कहा जाता है। इसके बाद में 50 मार्क्स का इंटरव्यू होता है और ये 50 मार्क्स का इंटरव्यू इस फाइनल मार्क्स में जोड़ के मेरिट निकाली जाती है। ये तो ये एक Score बना लिया जाता है फाइनल Score का और इंटरव्यू का। तो इस प्रकार से इनसे मेरिट निकाली जाती है और मेरिट के अनुसार Afmc में Selection होता है। अब मैं आपको इसकी बाकी कंडीशनें भी बता देता हूं। अगर आप Afmc से MBBS के लिए एडमिशन लेते हैं तो आपको सेना में कमीशन्ड ऑफिसर के पद पर सर्विस करना अनिवार्य है। इसमें आपको कौन से कमीशन्ड में सर्विस मिलेगी, ये वैकेंसी और आपके MBBS के फाइनल ईयर के एग्जाम के Score के मेरिट बेस पर डिसाइड किया जाता है। इसमें एडमिशन के टाइम पर पेरेंट्स गार्जियन से एक बॉन्ड एग्रीमेंट साइन करवाया जाता है कि अगर एडमिशन के सात दिन बाद कोई स्टूडेंट सीट छोड़ता है तो उसे थर्टी लाख रुपए पे करने होंगे। अब हम बात करें कि Sena me doctor की salary क्या होती है, तो इसमें अलग-अलग रैंक वाइज salary दी हुई है। कैडेट से यानी कि स्टूडेंट से लेफ्टिनेंट में ऑन कमीशनिंग ये सत्तावन हजार आठ सौ फर्स्ट salary है, लेकिन ये अभी बढ़ा के नाइन्टी सिक्स थाउजेंड कर रखी है, यानी कि starting salary ninety six thousand rupees मिलती है इसमें लेफ्टिनेंट, अगर आप कैडेट से लेफ्टिनेंट बनते हैं तो। इसके बाद में इसमें पे स्केल दे रखा है, तो ये पे स्केल पुराना है, इसमें नाइन्टी सिक्स थाउजेंड से स्टार्टिंग पे है। इसके बाद में इसमें आगे जो दे रखा है वो इसमें Medical के बारे में दे रखा है कि आपको Medical फिट होना जरूरी है, फिजिकल फिट होना जरूरी है। इसमें हाइट का भी दे रखा है, बॉयज़ के लिए अलग है और गर्ल्स के लिए अलग है। बॉयज़ के लिए 157 हाइट होनी चाहिए, 157 सीएम हाइट होनी चाहिए। जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट हैं उनके लिए 152 सीएम हाइट होनी चाहिए। इसके बाद में गर्ल्स के लिए 152 है और नॉर्थ ईस्ट के लिए है वो 147 सीएम है। इसमें मिनिमम डेंटल का 14 डेंटल पॉइंट्स इसमें एसेंशियल होना चाहिए और इसमें जो
विजुअल का है, ये आप देख सकते हैं, ये कंडीशन है इसकी। इसके बाद में स्पीच टेस्ट वगैरह, हियरिंग टेस्ट वगैरह ये सारे होते हैं इसमें। और इसमें वेट आपका हाइट के मुताबिक इतना होना चाहिए। जैसे आपकी 150 cm हाइट है तो मिनिमम वेट 39 केजी होना चाहिए। अगर आपकी बिलो 20 इयर्स है तो मैक्सिमम 47 होना चाहिए और अगर आपकी एज 20 ईयर्स से अबव है तो 52 केजी होना चाहिए। तो इस प्रकार से इसमें ये टेबल दे रखी है। तो इस प्रकार से आप हाइट और वेट इसमें देख सकते हैं कितनी हाइट और कितना वेट होना चाहिए। अब स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए हम 2020 की Cutoff की बात करें तो ये बॉयज़ कैंडिडेट के लिए 618 Cutoff रही थी और गर्ल्स कैंडिडेट के लिए 637 मार्क्स Cutoff रही थी 2020 में। तो ये जानकारी थी Afmc के बारे में और सेना में आप Doctor कैसे बन सकते हैं इसके बारे में जानकारी थी। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।